आमतौर पे अगर एक टेस्टर को हम neutral पे टच करें तो उसकी बत्ती नहीं जलती है, क्योंकि neutral में कोई वोल्टेज होता ही नहीं है। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि neutral पे भी टेस्टर की बत्ती जलना शुरू कर देती है और ये एक बहुत ही बड़ी इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम है। तो आखिर ये प्रॉब्लम होती क्यों है और इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, यही तुम आज इस वीडियो में जानोगे। अब अगर दो शब्दों में इसका उत्तर दूं तो वो है लूज कनेक्शन। देखो सीधी सी बात है, तुम्हारे टेस्टर को जलाने के लिए चाहिए वोल्टेज, यानी कि टेस्टर चेक करता है वोल्टेज, और V is equal to होता है I R. और जो लूज कनेक्शन होता है, मतलब जब भी तुम दो तारों को ढीला जोड़ोगे, लूज जोड़ोगे, तो वहाँ पे क्या बढ़ेगा, रेजिस्टेंस। और जो वोल्टेज है वो डायरेक्टली रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है। तो इस पे एक छोटा सा प्रैक्टिकल करके देखते हैं। यह है एक एलईडी जो कि फ़िलहाल ऑन है, जैसा कि देख सकते हो। यहाँ पे जो ये वाला पॉइंट है यह है तुम्हारा लाइव रेड वाला, और यहाँ पे टेस्टर की बत्ती ऑन है। और यहाँ पे दूसरे वाला पॉइंट है तुम्हारा ब्लैक वाला neutral, जहाँ पे कि टेस्टर ऑफ है। ठीक, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे neutral का जो रेजिस्टेंस है उसको बढ़ा के देखते हैं। हम खुद इसके सीरीज़ में एक रेजिस्टेंस को जोड़ेंगे ताकि इसका रेजिस्टेंस बढ़ जाए। तो इस neutral को यहाँ से निकाल लेते हैं। अब एक बात मैं साफ-साफ बता दूँ, यहाँ पे हम काम कर रहे हैं Live voltage के साथ। तो अगर तुमने इलेक्ट्रिकल को सिर्फ किताबों में पढ़ा है और आज तक प्रैक्टिकली कोई भी ऐसा काम नहीं किया है तो प्लीज़ ऐसा कुछ भी मत करना, ये बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, neutral के सीरीज़ में यहाँ पे एक रजिस्टर को जोड़ दिया है। देख सकते हो ये जो छोटा सा हिस्सा है ना, ये, ये है रजिस्टर। ठीक, तो यहाँ पे जो लाइव है ये बिल्कुल पहले जैसा है, और यहाँ पे neutral पे टच करने से टेस्टर की बत्ती ऑफ है, क्योंकि फ़िलहाल मैं इसको टच कर रहा हूँ डायरेक्टली neutral पे। अब इसको हम टच करेंगे यहाँ पे, जहाँ पे कि इसका रेजिस्टेंस बढ़ चुका है। ये देखो, यहाँ पे मैं अब इसको टच कर रहा हूँ neutral पे रेजिस्टेंस के बाद, मतलब यहाँ पे neutral है बिना रेजिस्टेंस के, मतलब यहाँ पे neutral का रेजिस्टेंस नहीं बढ़ा है, जबकि यहाँ पे हमने ऐड कर दिया रजिस्टर, तो इस पॉइंट पे neutral का रेजिस्टेंस बढ़ चुका है। तो यहाँ पे भी टेस्टर की बत्ती जल रही है, देख सकते हो, ये फिलहाल neutral पे ही टच है। और ये है तुम्हारा लाइव, लाइव पे तो ये जलनी है। वो अलग बात है कि रेजिस्टेंस बढ़ने की वजह से अगर तुम ध्यान दे पा रहे हो या फिर नहीं, एलईडी का जो ब्राइटनेस है, जो चमक है, वो कम हो गई है, क्योंकि रजिस्टर का काम ही होता है करंट को कम कर देना। अब ये जो एलईडी है ये बहुत ही लो पावर की है, ये होगी लगभग तुम्हारे चार से पाँच वोट की। अगर हम यहाँ पे कोई हाई पावर का लोड यूज़ करें, मतलब कोई मान लो पाँच सौ वोट या फिर हज़ार वोट का, तो यहाँ पे V is equal to होता है I R. तो यहाँ पे जो करंट है आई, वो और भी ज़्यादा होगा हाई पावर के लोड में, और रजिस्टर यहाँ पे ऑलरेडी बढ़ चुका है। तो इसकी वजह से होगा ये कि वोल्टेज ड्रॉप और भी ज़्यादा होगा कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस के अक्रॉस, मतलब जहाँ पे तुमने कनेक्शन ढीला छोड़ा है वहाँ पे और भी ज़्यादा वोल्टेज ड्रॉप होगा। और यही वजह है कि तुम्हारे neutral का जो कनेक्शन है वो कभी भी लूज़ नहीं होना चाहिए, वरना उसके अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप होने लगेगा और तुम्हारा neutral भी लाइव शो करना शुरू कर देगा।
और एक बार मैं फिर बता दूं, अगर तुम्हें Live voltage के साथ काम करने का एक्सपीरियंस नहीं है तो प्लीज़ ऐसा कोई भी एक्सपेरिमेंट, ऐसा कोई भी प्रैक्टिकल मत करना, क्योंकि वो क्या है ना, जिंदा शरीर में से धुआं उठता हुआ अच्छा नहीं लगता। अब ये कनेक्शन कहीं भी लूज हो सकता है। हो सकता है कि जो तुम्हारा ट्रांसफार्मर है, जहाँ से तुम्हारे घर में लाइव और neutral आते हैं, वहीं पे neutral लूज हो। मतलब मान लो ये रहा ट्रांसफार्मर और यहाँ से आता है neutral, तो हो सकता है कि यहीं पे कनेक्शन लूज हो, तो ये तुम्हारी सरदर्दी नहीं है। अगर ऐसा कुछ होता है तो तुम्हें क्या करना है, सीधा अपना जो तुम्हारा डिस्ट्रीब्यूटर है बिजली का, उसे जाके कंप्लेन कर देनी है, ये उनकी प्रॉब्लम है। अब तुम आखिर कैसे पता लगाओगे कि neutral यहीं पे लूज़ है? तो सीधी सी बात है, अपने पड़ोसियों से पूछ लेना। अगर उनके घर में भी जो neutral है वो लाइव शो कर रहा है, मतलब टेस्टर की बत्ती जला रहा है, तो समझ लेना कि यहाँ पे neutral सभी का लूज़ है और neutral तुम्हारे ट्रांसफार्मर से ही लूज़ है। ठीक। इसके अलावा हो सकता है कि जहाँ पे तुम्हारा जो लाइन्स है, जहाँ पे तुम्हारे घर के तार जुड़े हुए हैं, वहाँ पे तुम्हारा neutral लूज़ हो। मतलब मान लो ये चार तार हैं, इनमें से तीन होते हैं फेस, एक होता है neutral. तो मान लो तुम्हारा इस फेस पे है और एक neutral यहाँ पे है, तो हो सकता है कि यहाँ पे तुम्हारा neutral कहीं लूज़ हो कनेक्शन। ठीक। यहाँ पे भी तुम्हें खुद कुछ नहीं करना है, बस उनको बुला लेना है। मतलब जो भी तुम्हारे यहाँ पे सर्विस देते हैं बिजली की, यहाँ पे उनको बुला लेना है और यहाँ से इस कनेक्शन को दोबारा काट के फिर से जुड़वा लेना है। तो ये तो हुई तुम्हारे घर से बाहर की बात। अब घुसते हैं तुम्हारे घर में, क्योंकि समस्या तुम्हारे घर में ही कहीं है। हो सकता है जो तुम्हारा मीटर है, मान लो ये मीटर है, ये इनकमिंग है, ये आउटगोइंग है, यहाँ पे मान लो ये वाला है neutral का, तो हो सकता है कि जहाँ पे कनेक्ट हो वहाँ पे लूज़ हो। अब तुम ये कैसे चेक करोगे, क्योंकि इसके ऊपर होता है कवर, जो कि तुम खोल नहीं सकते, और उसको खोलने की कोशिश भी मत करना, ठीक है। तो यहाँ पे तुम क्या कर सकते हो, इसको थोड़ा हिला के देख लेना। अगर वहाँ पे थोड़ा बहुत स्पार्क हो रहा है, चिंगारी उठ रही है, इसका मतलब neutral यहाँ पे कमज़ोर है। उसके अलावा हो सकता है कि आउटगोइंग में कोई दिक्कत हो, तो तुम यहाँ पे भी थोड़ा इसको हिला के देख लेना। अगर यहाँ पे भी ऐसा कुछ हो रहा है, इसका मतलब दिक्कत है तुम्हारे मीटर के अंदर। यहाँ पे भी तुम कुछ नहीं कर सकते, यहाँ पे भी तुम्हें उनको ही बुलाना पड़ेगा, अपने जो तुम्हारे सप्लायर है उनको ही ये बात बतानी पड़ेगी, कंप्लेन करनी पड़ेगी। अब हो सकता है कि यहाँ पे दिक्कत ना हो, जो तुम्हारा ब्रेकर हो दिक्कत वहाँ पे हो। मान लो ये तुम्हारा ब्रेकर एमसीबी, ठीक है, तो कनेक्शन यहाँ पे जाते हैं और यहाँ से निकलते हैं। तो यहाँ पे मान लो ये वाला है तुम्हारा neutral, यह है लाइव, तो लाइव तो ठीक है। तो यहाँ पे तुम इसको हिला के देख लेना, अगर यहाँ से लूज़ है इसका मतलब तुम्हें बस इस स्क्रू को टाइट करना है और तुम्हारे घर की समस्या गायब हो जाएगी। या फिर हो सकता है कि यहाँ पर लूज़ हो। मतलब तुम्हें एक एक करके जहाँ जहाँ तुम्हारा neutral कनेक्ट है वहाँ वहाँ सारे कनेक्शन चेक करने हैं कि कहीं वहाँ पे neutral लूज़ तो नहीं है, वहाँ पे कहीं कार्बन तो नहीं आ गया, क्योंकि लूज़ कनेक्शन में कार्बन आ जाता है। ठीक। उसके बाद अगर यहाँ पे भी सब कुछ सही है, इसका मतलब तुम्हारे घर के किसी एक सॉकेट में neutral लूज़ है।
तो तुम्हें क्या करना है, अपने जो घर के सभी सॉकेट्स हैं उनको टेस्ट करना है। जो भी तुम्हारे सॉकेट हैं जहाँ पे भी लोड जुड़े हुए हैं वहाँ पे जाना और एक एक सॉकेट को टेस्ट करके देखना, मतलब एक में से लोड निकालना, उसके बाद देखना कि कहीं neutral में लाइव आ रहा है या फिर नहीं। उसके बाद दूसरे को देखना, पहले को वापस लगा देना, दूसरे को देखना, उसके बाद तीसरे को देखना। तो कोई तो ऐसा सॉकेट होगा जहाँ पे जो तुम्हारा neutral है वो लूज होगा, वहाँ से जैसे ही तुम लोड हटाओगे तुम्हारा जो neutral है वो ठीक हो जाएगा। तो तुम्हें एक एक करके अपने सारे सॉकेट्स को टेस्ट करना है। अगर ये भी तुमने कर लिया उसके बाद भी प्रॉब्लम है तो समझ लेना कि जो तुम्हारे बाकी के लोड है जो कि डायरेक्टली स्विच से कनेक्ट होते हैं वहाँ पे दिक्कत है। तो वहाँ पे भी तुम्हें सेम यही करना है, अपना एक एक स्विच ऑफ करके देखना। कोई तो स्विच ऐसा होगा जिसके ऑफ करते ही तुम्हारा neutral ठीक हो जाएगा। अपने सभी कनेक्शंस को टाइट कर दो और जो भी तुम्हारे घर में समस्या है वह सब ठीक हो जाएगी। मतलब जहाँ भी तुम्हारे neutral में फेस शो कर रहा है, समस्या कहीं एक जगह होगी लेकिन तुम्हारे पूरे घर में जो तुम्हारा neutral है वो फेस शो करना शुरू कर देगा। तो जहाँ भी तुम्हारे घर में समस्या है लूज कनेक्शन की, उसको ढूंढो और वहाँ पे कनेक्शन टाइट कर दो, या फिर जो भी तुम्हारे घर में उपकरण खराब है उसको ठीक करा लो। बस यही समाधान है इस चीज़ का।